हेलो एवरीवन, लास्ट के लेक्चर में हमने जो इंटरनल स्ट्रक्चर और जो एक्सटर्नल मिडल स्ट्रक्चर जो है ईयर का, इसके बारे में हमने पूरी जानकारी ली है। अभी के लेक्चर में हम जो ईयर की पैथोलॉजी रहती है कि आपको सुनने में कैसे आता है और उसकी जो पैथोलॉजी उसकी रहती है उसके बारे में देखेंगे। ऑल्सो आपका जो ईयर है उसकी वजह से आपकी बॉडी कैसे बैलेंस करती है इसके बारे में हम पूरी जानकारी लेंगे। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था कि जो एक्सटर्नल ईयर रहता है उसमें ऑरिकल रहता है, ऑडिटरी कैनल रहता है, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन रहता है। Then जो मिडल रहता है उसमें जो है वो ऑसिकल्स प्रेजेंट रहते हैं। Then उसमें ओवल विंडो रहती है, राउंड विंडो रहती है। ऑल्सो जो मिडल ईयर रहता है उसमें टिम्पैनिक कैविटी रहती है, ऑल्सो उसमें यूस्टेशियन ट्यूब रहती है। तो इंटरनल ईयर में हमने देखा था सेमिलुनार कैनल क्या रहता है, कॉक्लिया क्या रहता है, वेस्टिब्यूल क्या रहता है, वेस्टिबुलर और कॉक्लियर नर्व क्या रहती है, इसके बारे में हमने पूरी जानकारी ली है। अभी के लेक्चर में हमको जो पैथोलॉजी रहती है ईयर के बारे में, उसके बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे। सो नेक्स्ट हमको देखना है ये जो कॉक्लिया है वो साउंड वेव्स को कैसे ट्रांसमिट करती है। Sound enter in the outer ear and hit the ear drum. हमने ऑलरेडी देखा है कि आउटर ईयर से ईयर ड्रम तक आ जाता है, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन तक आ जाता है, which is the wall of middle ear. वो जो है वो आपकी मिडल ईयर की वॉल रहेंगी। Causing tiny middle hair bone move. इसकी वजह से क्या हो जाते हैं, आपके जो ईयर ऑसिकल है वो मूव हो जाते हैं। Stapes is found in the oval window in the cochlea. अभी ये जो स्टेपिस था, स्टेपस इनकस मैल्कस, हमने लास्ट लेक्चर में ऑलरेडी देखा है। और स्टेपस के फुटप्रिंट पे, मीन जहां से स्टेपस खत्म हो जाता है वहां पे एक स्मॉल होल प्रेजेंट रहता है और वो जो होल है उसको हम ओवल विंडो बोलते हैं। और वो जो ओवल विंडो है वो रिसीव करती है रिपेल्स, जो रिपेल्स थे और जो वाइब्रेशन है उसको रिसीव करने का काम जो है वो कॉक्लिया की जो ओवल विंडो है वो करती है। When it is move it make a repel your cochlear fluid. इसकी वजह से क्या हो जाता है, आपका जो कॉक्लियर में जो फ्लूइड है और हेयर सेल्स है, सिर्फ फ्लूइड है क्या वहां पे? नहीं, उसमें हेयर सेल्स भी है। सो जो कॉक्लियर फ्लूइड है वो इन्फ्लुएंस करता है आपके स्टेरोसिलिया को। स्टेरोसिलिया क्या थे? हेयर लाइक प्रोजेक्शन थे आपके कॉक्लिया में, और ये जो स्टेरोसिलिया है उनको रिपेल करने में काम जो है वो कॉक्लियर फ्लूइड है वो करता है। This move the stereocilia on inner and outer hair called the spark on the electric signal. अभी ये जो स्टेरोसिलिया है वो क्या हो जाती है, मूव होती है और उसमें जो है वो इलेक्ट्रिक सिग्नल जनरेट होते हैं that your auditory nerve carry to the brain to temporal lobe. अभी आपका जो टेम्पोरल लोब रहता है, कान का एरिया जो ब्रेन में सिचुएटेड रहता है, उसमें कान के नीचे का जो पार्ट रहता है उसको हम टेम्पोरल लोब बोलते हैं, which is responsible, वो जो है वो hearing के लिए रिस्पॉन्सिबल रहता है। सो उसको जो स्टिमुलस करने का काम जो है वो स्टेरोसिलिया करती है Auditory nerve के through. Temporal lobe receive the electric signal of sound. अभी आपका जो टेम्पोरल लोब है वो क्या करता है, रिसीव करता है, जो सिग्नल आपने भेजे है उसको रिसीव करने का काम आपका टेम्पोरल लोब करता है। मेन फंक्शन क्या रहेगा, एक तो hearing रहेगा, सबको मालूम रहता है। सेकंड हमने क्या देखा, बैलेंस देखा। बैलेंस किसके लिए रिस्पॉन्सिबल था, जो बैलेंस था वो सेमिलुनार कैनल और वेस्टिबुल कर रहे थे, तो hearing कौन कर रहा था, आपका जो कॉक्लिया है वो कर रहा था। सो hearing कैसा रहता है वो अभी हमने देखा। बैलेंस कैसा रहता है, your inner ear contain semilunar canal filled with the fluid and the hair like sensor. अभी ये आपका जो इनर ईयर है उसमें जो सेमिलुनार कैनल है, वेस्टिबुल है, उसमें क्या था, फ्लूइड और हेयर सेल्स था, वो सेंसर था आपका जो बॉडी है वो कैसा मूव हो रहा है उसके ऊपर। When you move your head the fluid inside the loop shaped canal slows around and move the hairs. अभी जो फ्लूइड है उसमें वो फ्लूइड क्या करता है, हेयर्स को भी मूव करता है, और ये जो फ्लूइड है जैसे आपका हेड मूव करता है वैसा वो मूव करता है। Hair transmit the information along the vestibular nerve to the brain. अभी ये जो हेयर्स है उसमें फ्लूइड के अंदर हेयर्स प्रेजेंट रहते हैं और ये जो हेयर्स है वो कैसे मूव हो रहे हैं वैसे ये इंफॉर्मेशन आपके वेस्टिबुलर नर्व को दी जाती है to your brain. Finally your brain send signal to your muscle to help and stay balance. अभी आपकी जो ब्रेन है वो क्या करता है, आपके बॉडी को बता रहा है कि आप यहाँ पे गिर रहे हैं, तो उसको बैलेंस करने का काम आपका सिर्फ ब्रेन करता है क्या? नहीं, आपके हाथ के मसल भी करेंगे, आपके पैर के मसल करेंगे, बॉडी के हर एक मसल जो है वो आपके बॉडी को बैलेंस करने में मदद करेंगे। वैसी जो इंफॉर्मेशन है वो प्रोवाइड करने का काम मसल्स को आपका ब्रेन जो है वो प्रोवाइड करता है। तो आज के लेक्चर में हमने जो पैथोलॉजी रहती है, hearing कैसे रहता है, बैलेंस कैसे करते हैं, इसके बारे में हमने पूरी जानकारी ली है। Thanks for watching and don't forget to like, share and subscribe.